फ्रेंड यो एक बार फिर से धमाका करने वाला है फ्रेंड यो के एक ही रिचार्ज में आपको काफी सारा बेनिफिट होने वाला है तो फ्रेंड वह कौन सा रिचार्ज है और आपको क्या क्या बेनिफिट मिलने वाला है सारी बाते जानने के लिए वीडियो को अम तक जरूर तो चलिए फ्रेंड जल्दी से जान लेते हैं लेकिन आगे बहने से पहले फ्रेर्ण अगर सब्सक्राइब नहीं कि आपने हमारे चैनल को तो ससक्राइब करने के बाद बैल आईकोन ज़रूर प्रेस करते हैं क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी के वीडियो लाता रहता हूं फ्रेंट मेरा नाम है बादल और आप देख रहे हैं ट li दल फ्रेंड आपको कॉल करने के लिए अलग से रिचार्ज करवाना पड़ता है ब्राडबेंड सर्विस यूज करने के लिए ब्राडबेंड को अलग से रिचार्ज करवाना पड़ता है और DTH सर्विस यूज करने के लिए DTH को अलग से रिचार्ज करवाना पड़ता है तो फ्रेंड यहाँ पर GEO प्लानिंग कर रहा है कि अब आपका तीनों काम एक ही रिचार्ज में हो जाए तो फ्रेंड बहुत जल्दी GEO की तरफ से आपके लिए ऐसा रिचार्ज आने वाला है जो कि एक ही रिचार्ज में यह तीनों काम आपका कर देगा तो फ्रेंड यह काफी अच्छा रिचार्ज होने वाला है तो चलिए फ्रेंड जान लेते हुआ किसका रिचार्ज होगा और कैसे आपको इसका benefit मिलेगा फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं जियो ने जियो गिगा फैवर को काफी दिन पहले launch कर दिया है लेकिन commercially इसे launch नहीं किया था लेकिन फ्रेंड अब जियो गिगा फैवर को commercially launch कर रहा है और बहुत जगा जियो ने जियो गिगा फैवर सर्विस देना सुरू कर दिया है और बांकी जगा में धिरे धिरे जियो गिगा फैवर की सर्विस आ रही है तो फ्रेंट यदि आप Jio Giga Fiver लेते हैं तो आपको यहाँ पर एक ही रिचार्ज में सारी सेवाएं मुपत मिलने वाली है फ्रेंट जैसा कि आप जानते हैं कि Jio Giga Fiver लेने के लिए आपको 4500 रुपया देना पड़ेगा जो कि refundable मनी होगा फ्रेंट यदि आप Jio Giga Fiver लेते हैं तो आपको Jio Giga Fiver के साथ में Jio Giga TV और साथ में Landline सर्विस भी फिरी मिलेगी तो फ्रेंट यहाँ पर एक रिचार्ज करवा कर तीनों सर्विस आप साथ में यूज कर सकते हैं फ्रेंट जैसा कि आपको पता ही होगा कि ट्राय का नया नियम आ जाने के कारण अब DTH रिचार्ज करवाना पहले से काफी महगा हो गया है इसलिए DTH रिचार्ज करवाना लोगों को काफी महगा लगता है लेकिन इस सर्विस के आज आने से आपको एक साथ में सारी सेवाई मिल जाएगी और फ्रेंट यहाँ पर एक बिसेष्टा जया होगा कि जियो गिगा टीबी में आपको लगबग 600 चैनल मिलेंगे जो कि कि किसी भी DTH में नहीं है तो फ्रेंट यहाँ पर रिचार्ज भी आपको कम लगेगा और सर्विस भी अधर कमपने से ज़्यादा मिलेगी हाला के फ्रेंट जियो ने बताया नहीं है कि कितने का रिचार्ज आयागा लेकिन ऐसा ओमिज जताया जा रहा है कि यह रिचार्ज 28 दिन का होगा और इसका प्राइज 600 रुपे के आसपास होगा इसमें कि आपको DTS सर्विस, Jio Giga Fiver की सर्विस और कॉलिंग सर्विस तीनो एक साथ में मिल जाएगा तो फ्रेंट आपको क्या लगता है Jio का यह कितने का रिचार्ज आएगा और क्या यह रिचार्ज आधर कंपने से बहतर होगा कॉमेंट में जरूर बताईएगा तो फ्रेंट आज की वीडियो जहीं तक वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकोन चरूर प्लेस कर दें तो फ्रेंट मिलता हूँ आप से एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई